हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel aviation tech. आज की वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे टॉपिक के बारे में जिसका नाम है DVOR। DVOR का फुल फॉर्म होता है Doppler very high frequency omnidirectional range. आपने कभी भी airport पे देखा होगा, runway के आसपास ही जनरली रहता है ये, आइदर लेफ्ट और राइट साइड में, जो एक ऐसा इक्विपमेंट बहुत बड़ा होता है, ये इसी को DVOR कहते हैं। क्या करता है DVOR? ये एक ऐसा ground based radio radio navigational equipment है जो आपको यानी aircraft को उसकी पोजीशन के बारे में बताता है कि एग्जैक्टली वो aircraft का पोजीशन क्या है। अब पोजीशन से आप समझ रहे होंगे कि वो तो रडार भी बताता है, तो रडार सिर्फ आपको बताता है लोकेशन, उसका एल्टीट्यूड, उसकी स्लैंट हाइट, उसके मैग्नेटिक नॉर्थ से कितने एंगल पे वो मूव कर रहा है, इसके बारे में नहीं बताता। उसका जस्ट एक पिन पॉइंट लोकेशन बता दिया, उसके हाइट के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं रहेगा। तो उसी चीज़ को ओवरकम करने के लिए ये जो आपके पास इक्विपमेंट लगाए गए हैं सिविल एयरपोर्ट्स पे या अदर एयरपोर्ट्स पे भी लगाए गए हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड, ये एक स्टैंडर्ड इक्विपमेंट है जो इंटरनेशनल सिविल aviation ऑर्गेनाइजेशन ने मैंडेटरी किया हुआ है कि हर एक airport पे ये होना ज़रूरी है। तो ये क्या करता है इक्विपमेंट, ये aircraft को बियरिंग इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, एयर, ठीक है, to define the air traffic control routes for en route and instrument approach या डिपार्चर प्रोसीजर। ओके, aircraft को उसकी पोजीशन के बारे में या टोटल इंफॉर्मेशन जो है उसका लोकेशन, उसकी हाइट, किस स्पीड से जा रहा है और उसके डायरेक्शन के बारे में, और उसे किस डायरेक्शन में मूव करना चाहिए ताकि वो अपने डेस्टिनेशन तक पहुंच जाए, सारे इन्फॉर्मेशन वो देता है। तो अगर इसी DVOR को अगर DME से कलेक्ट कर दे, दोनों के साथ अगर इंटीग्रेट कर दे, तो ये दोनों स्लैंट एंगल देगा, एंगल और स्लैंट डिस्टेंस दोनों दे देगा ग्राउंड स्टेशन से। ठीक है, ये कुछ ऐसा होता है देखने में आपको बड़ा सा, इस सब ये जो है इनके चारों ओर एक एंटीना लगे रहते होते हैं। ठीक है, तो कैसे काम करता है इसको देखते हैं। जैसे आपने एक वर्ड देखा होगा omni directional. Omni directional means ये कोई चीज़ है, ओमनी डायरेक्शन मीन्स हर एक डायरेक्शन में, इधर से इधर, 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 चारों ओर, मतलब कोई ऐसा डायरेक्शन बचा ना हो, हर एक डायरेक्शन में ये सिग्नल भेजता है। ये यहाँ पे ट्रांसमीटर होते हैं लगे हुए, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, ये सारे जगह ट्रांसमीटर लगे होते हैं। ये सिग्नल भेजते हैं हर एक डायरेक्शन में। जैसी कोई aircraft जैसे यहाँ पे है तो ये सिग्नल गया, इसे रिसीव किया aircraft ने। अब aircraft ने जैसे रिसीव किया और इस सिग्नल को डिकोड किया तो क्या होता है, वो उसको आइडेंटिफाई करता है उस सिग्नल के थ्रू कि हमारा aircraft जो है कितने डिस्टेंस पे है, ठीक है, कितने हाइट पे है, कितने स्लैंट एंगल पे है, इस सारे इंफॉर्मेशन aircraft को दे देता है। अगर ये नहीं होगा तो aircraft को पता ही नहीं चलेगा कि वो aircraft कहाँ पर है। तो aircraft को उसको डिटेल्स देने के लिए, ठीक है, aircraft को वो चीज़ पता होनी चाहिए कि उसकी पोजीशन एग्जैक्टली कहाँ पे है। तो ये DVOR ही ऐसा डिवाइस है जो सिग्नल देता है, पता कराता है कि आपका जो aircraft है वो कहाँ पे है और आप सही डायरेक्शन में जा रहे हो कि नहीं जा रहे हो, और गलत डायरेक्शन में जा रहे हो तो उसके अकॉर्डिंग आप डिसीजन लेते हो कि उसे लेफ्ट जाना है, राइट जाना है, कितने एंगल आपको बेंड होना है, कितना हाइट आपको बढ़ाना है या घटाना है, ठीक है। और जनरली इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है 108 मेगाहर्ट्ज़ से 118 मेगाहर्ट्ज़ के बीच में ही होता है। चल चलिए देखते हैं इसको डायग्राम के थ्रू। जैसे एक पोजीशन ये है, दूसरा पोजीशन ये है, पोजीशन इन द सेंस कि DVOR का लोकेशन। तो aircraft को मान लीजिए इस यहाँ से निकल के जाना है दूसरे डेस्टिनेशन की ओर, यहाँ पे, ठीक है, एक यहाँ पे होगा DVOR, एक दूसरा DVOR यहाँ पे लगा है। तो aircraft जब टेक ऑफ हुआ, मान लीजिए इस डायरेक्शन में टेक ऑफ हो गया, ठीक है, ये विंड डायरेक्शन को हम निगेट कर दे रहे हैं, विंड डायरेक्शन का अलग ही इंपॉर्टेंस है। तो aircraft को यहाँ से यहाँ तक जाना है। अब बाय द वे गलती से aircraft अगर इस पोजीशन को चला गया, ठीक है, तो इससे पता कैसे चलेगा ये सही डायरेक्शन में जा रहा है कि नहीं जा रहा है। तो उस चीज़ के लिए ये जो यहाँ का जो DVOR लगा है, ndb non directional beacon, ये सिग्नल भेजता है यहाँ से पूरे डायरेक्शन में चारों ओर। ये देखिए, जैसे ही वो चारों ओर डायरेक्शन देता है और जिस रेंज में aircraft आता है वो इस सिग्नल को रिकॉर्ड करता है और इसे डिकोड करता है कि हाँ ये सिग्नल कहाँ से आया है, कितनी दूर से आया है, किस एंगल से आया है। जैसे उस चीज़ को डिकोड करता है तो उस aircraft को अपनी पोजीशन के बारे में सारा यानी पूरा बियरिंग इंफॉर्मेशन इसे मिल जाता है कि इसका लोकेशन क्या है, उसकी स्लैंट हाइट क्या है और उसे कितना एंगल मूव करना है ताकि वो अपने डेस्टिनेशन पे पहुंच जाए। तो ये था आपका DVOR। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.